दोस्तों, मेरा channel education and basic information channel में आप सब लोग को हार्दिक स्वागत है। आज के मेरा वीडियो की टॉपिक है what is fire और what is fire यानी आग क्या होता है। तो इसका मैं बेसिक आग के बारे में डेफिनेशन लिख के रखा हूँ। आप फायर टेक्नीशियन हो या फायर के रिलेटेड आप सिक्योरिटी हो, कोई भी मेंटेनेंस टीम हो, आप कहीं पे भी इंडस्ट्रियल होटल में या किसी भी सेक्टर में आप काम कर रहे हो तो आपकी परिभाषा जानना बहुत जरूरी होता है। इसीलिए आपको मैं तीन हिंदी में तीन हिंदी में एक दो तीन हिंदी में परिभाषा लिख के रखा हूँ और तीन इंग्लिश में what is fire के बारे में हमने लिख के रखा है अपने बोर्ड को। और दूसरा क्या है, आग की पहचान क्या होता है उसके बारे में आपको बताएंगे। सबसे पहले क्वेश्चन में आता हूँ, हिंदी में बता देता हूँ। तीन हमने डेफिनेशन लिख के रखा है। आग क्या है, एक देखो, आग एक ऑक्सीकरण की रासायनिक प्रक्रिया है जो ईंधन, ऊष्मा तथा ऑक्सीजन के उचित अनुपात के मिश्रण होने पर बनती है। अभी नेक्स्ट डेफिनेशन क्या लिख के रखा है आग की, ये भी देख लो। ईंधन, ऑक्सीजन और उचित अनुपात तापमान के मिश्रण एक रासायनिक प्रक्रिया है। यानी साधारण भाषा में आप बोलो तो आग एक रासायनिक प्रक्रिया है जो उचित तापमान, फ्यूल और ऑक्सीजन क्या होता है, एक मिश्रण से वो आग बनती है। तो आग लगने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए, फ्यूल, फिर ऑक्सीजन चाहिए, क्या होता है, फिर हीट चाहिए। एग्जाम्पल ले लो, आपने बचपन में देखा होगा कोई भी एक मोमबत्ती जलता है तो उसमें क्या होता है, एक गिलास डुबाने के बाद, एक शीशे की गिलास उस क्या होता है कि मोमबत्ती को डुबाने के बाद क्या होता है कि वो कुछ देर जलते रहता है, उसके बाद वो बुझ जाता है। इसका मतलब ये है कि गिलास के अंदर जितना भी ऑक्सीजन था उस टाइम तक वो मोमबत्ती जलता है, उसके बाद वो बुझ जाता है, यानी उसमें ऑक्सीजन खत्म हो जाता है। तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना के रखा हूँ, उसको देख सकते हो। लेकिन आज इस वीडियो के जरिए हमने आपको, आप कहीं पे भी नोट कर सकते हो, किसी भी इंटरव्यू के लिए, कहीं पे भी आपको जानने के लिए हम तीन परिभाषा बताया और इंग्लिश में तीन बताया हूँ। तो आज बेसिक हम इसके बारे में बताएंगे और डेफिनेशन के बारे में ही बताएंगे, ठीक है। दूसरा तीसरा क्या लिख के रखा है, आग। देखो, आग तीन कारकों का एक मिश्रण रासायनिक प्रक्रिया है जो ईंधन, ऑक्सीजन और उचित तापमान। यानी आग क्या होता है, नेक्स्ट में वही समझा रहे हैं। आग, आग तीन कारकों की मिश्रण एक रासायनिक प्रक्रिया है जो ईंधन, फ्यूल और ऑक्सीजन। अभी नेक्स्ट हम चलते हैं कि what is fire, यार इंग्लिश में भी उसका डेफिनेशन क्या होता है इसके बारे में जान लेते हो। आप इस वीडियो नए हो या मेरे चैनल में नए हो तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे फायर सिक्योरिटी जनरल नॉलेज के बहुत सारे मैंने वीडियो कैटेगरी डाल के रखा हूँ, उसमें जाके आप चेक कर सकते हो। तो आज इस वीडियो के जरिए आपको ये सीखने के लिए मिलेगा कि what is fire और आग की परिभाषा तीन हिंदी में और तीन इंग्लिश में। दूसरा क्या होता है, what is fire में क्या है, fire is a, English में fire is a exothermic chemical reaction between fuel and oxygen in presence of sufficient heat. इसका इंग्लिश का मतलब भी वो होता है, रासायनिक आग एक रासायनिक प्रक्रिया है। एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन मतलब होता है आग एक रासायनिक प्रक्रिया है जो फ्यूल, ऑक्सीजन और क्या होता है एक निर्दिष्ट परिमाण हीट के द्वारा बनता है। दूसरा डेफिनेशन हमने क्या लिख के रखा है, fire is a chemical reaction combination of three substance heat, fuel and oxygen. इसका डेफिनेशन का मीनिंग भी वो होता है, आग एक केमिकल रिएक्शन होता है जो होता है थ्री एलिमेंट्स या सब्सटेंस से बनता है, फ्यूल, ऑक्सीजन और हीट। अभी नेक्स्ट हम तीसरे में क्या लिखा है, fire is a chemical reaction of fuel with required amount of heat, मतलब निर्दिष्ट परिमाण एक हीट होता है oxygen, and during this reaction heat is light produce. उसका मतलब क्या होता है, आग एक केमिकल रिएक्शन होता है, ठीक है, वो तीन एलिमेंट से होता है, और आग की जब क्या क्या आग जलने पे क्या प्रोड्यूस करता है, लाइटिंग, और क्या करता है, हीट प्रोड्यूस करता है। तो I hope इस वीडियो के जरिए आपने ये सीखा होगा कि हिंदी में जो डेफिनेशन है तीन है, तो आपको ये स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, मैं थोड़ा हट जा रहा हूँ, तो इसके बारे में आपको पूरा जानकारी होगा। तीन डेफिनेशन है, आप कहीं पे भी इंटरव्यू में जाके बता सकते हो, और तीन इंग्लिश में लिख के रखा हूँ। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में आता है कि आग की पहचान क्या होता है। ये अक्सर इंटरव्यू में पूछा जाता है, चाहे सिक्योरिटी मेंटेनेंस या कहीं पे भी आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, तो उसका मेन जो प्रपोज होता है कि आग आप कैसे पहचानते हो। तो आप एक एग्जांपल ले लो, कहीं पे भी दूर दरा में कहीं पे आग लगा हुआ है आपके आसपास, तो सबसे पहले क्या होता है, आप वहाँ पे पता लग जाता है वहाँ आग लगा है। कैसे पता लगता है कि वहाँ पे धुआं बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ ज-, उड़ते रहता है, यानी आग की पहचान क्या होता है, सबसे पहले आग की पहचान होता है धुआं। यानी आप कहीं पे भी आग लगे तो कैसे आपको पता लग जाता है कि वहाँ पे आग लगा हुआ है, तो उसका पहचान हो गया धुआं, धुआं की वजह से। और कभी क्या होता है, लाइट प्रोड्यूस होता है और हीट प्रोड्यूस होता है, उसके जरिए क्या है आपको पता लग जाता है वहाँ आग लगा हुआ है। I hope इस वीडियो के जरिए आपने फायर की हिंदी के तीन डेफिनेशन, इंग्लिश का तीन डेफिनेशन जाना होगा। तब तक के लिए नमस्कार।